जिसको जोड़ों में दर्द है दोस्तों, मरते दम तक आपको जोड़ों में, घुटनों में दर्द नहीं होगा। Arthritis, Gathiya की समस्या, नी पेन, Joint pain या बॉडी पेन की प्रॉब्लम किसी को रहती है, कमर पीठ में दर्द रहने की प्रॉब्लम या शरीर में दर्दें होती हैं सुबह उठ के, तो वो नहीं होंगी। सारी की सारी जानकारी हमारे आयुर्वेद की किताब अष्टांग हृदयम के अनुसार दे रहा हूं, तो वीडियो को ध्यानपूर्वक अंत तक अवश्य देखें। तीन औषधियां लूंगा और ये सभी की क्वांटिटी, मात्रा, सेवन करने का समय, तरीका आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिए फेनल सीड्स, जिसको हम हिंदी में Saunf कहते हैं। लेकिन कौन से Saunf लेने हैं दोस्तों, तभी मैंने कहा ध्यानपूर्वक सुनिए और देखिए लाइव वीडियो में। दोस्तों ये आप लाइव वीडियो में देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे जो Saunf लिए हैं, फेनल सीड्स लिए हैं, ये दोस्तों है देसी वाले जो हल्के ब्राउन कलर के और साथ में ग्रीन कलर के Saunf होते हैं।
ज़्यादा डार्क आप न लें, मतलब जो देखने में हरी लग रही हो इस तरह की आप न लें।
दूसरे जो एकदम डार्क ग्रीन कलर के Saunf होते हैं ना, उनमें दोस्तों आर्टिफिशियल कलर ऐड किए जाते हैं जो कि शरीर के लिए हानिकारक होते हैं, वो आपको नहीं लेने हैं।
लें, अगर मिल रही है तो आप उसे धोना, सबसे पहले आप धो लें।
Saunf जोड़ों के दर्द में, घुटनों के दर्द में, कमर पीठ के दर्द में या फिर हड्डियों से जिनके कटकट की आवाज आती है, Joint pain की, नी पेन की प्रॉब्लम है, उनके लिए बहुत जबरदस्त, बहुत बेहतरीन होते हैं। इसके अलावा इंडियन कल्चर में Saunf का इस्तेमाल माउथ फ्रेशनर के तौर पे भी किया जाता है, मुंह से जिनके बदबू आती है, और खाना खाने के बाद गुड़ या शक्कर के साथ में खाने को डाइजेस्ट करने के लिए भी किया जाता है। दूसरे नंबर पे यहाँ पे मैंने जो औषधि ली है उसको भी आप ध्यान से देखिए, क्वांटिटी में आगे आपको वीडियो में बताऊंगा। यह है दोस्तों क्यूमिन सीड्स, जिसको हम हिंदी में Zeera कहते हैं। सभी के घर में होता है, तड़का लगाने में हम इस्तेमाल करते हैं भोजन में। दोस्तों ये जो Zeera होता है <clears throat> इसके बीच में vitamin E, A, B twelve, K, fibre, calcium, vitamin D प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो कि Joint pain, नी पेन की प्रॉब्लम, घुटनों में दर्द की समस्या, जोड़ों में दर्द की समस्या को ठीक करने में बहुत फायदेमंद होता है। और ये शरीर के लिए Saunf और Zeera ठंडे भी होते हैं। इसका मतलब यह है कि आप गर्मी में इस औषधि का, इस ड्रिंक का इस्तेमाल करेंगे, जो कि अभी मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। ये जो ड्रिंक है सिर्फ जोड़ों, घुटनों के दर्द, नी पेन, जॉइंट की प्रॉब्लम को ठीक नहीं करती है, बल्कि इसके अलावा दोस्तों ये आपके शरीर में सांड जैसी शक्ति, पुरुषों में जो होती है ना कमी, रात को गंदी गंदी चीजें देख करके मोबाइल में शरीर का सत्यानाश कर देते हैं, उनके लिए भी ड्रिंक बहुत फायदेमंद है। इसके अलावा जो वजन घटाना चाहते हैं अपना, या फिर वजन जिनका बहुत कम है, अंडरवेट है, थोड़ा बैलेंस करना चाहते हैं, उनके लिए भी ये ड्रिंक बहुत अच्छी है। सेवन अलग अलग तरीके से करना है। तो यहाँ पे Zeera मैंने ले लिया दोस्तों, लगभग क्वांटिटी में आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। इसके अलावा जो Zeera होता है ना, इसका इस्तेमाल अगर आप आधे ग्राम की मात्रा में सुबह खाली पेट शहद के साथ में करते हैं, ये बहुत ही बेहतरीन होता है पेट को साफ रखने के लिए भी, क्योंकि सारी की सारी बीमारियां जो हमारे शरीर में पैदा होती है ना दोस्तों, Joint pain की, नी पेन की प्रॉब्लम, वो खून की खराबी होने के कारण होती हैं, या फिर खून में जो ब्लड सर्कुलेशन जो होता है वो सही से ना होने के कारण होती हैं। तो इन सब चीजों को, ब्लड सर्कुलेशन को इंप्रूव करने में भी Zeera बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। चेहरे पर चमक लाता है, हड्डियों को मजबूत बनाता है। इसके अलावा पुरुषों में सांड जैसी ताकत लाने में मदद करता है, आपकी आयु को लंबा करता है, क्योंकि सेल्स की जो डीजनरेशन होती है, यानी कि जल्दी उनका मर जाना सेल्स का, वो भी दोस्तों ये कम कर देता है, जिसके कारण जो सेल्स की लाइफ होती है वो लंबी हो जाती है और आपकी उम्र भी लंबी हो जाती है। दोस्तों इसके अलावा जो जीरा होता है बहुत फायदेमंद होता है ऐसे लोगों के लिए जो कि दोस्तों जिनको पेट में गर्मी हो जाती है, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। बस आपको प्रयोग करने का सही तरीका पता होना चाहिए। आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। यहाँ पे मैंने जो Saunf लिए थे ना दोस्तों, वो लिए थे मैंने लगभग लगभग 20 ग्राम की मात्रा में। जीरा भी यहाँ पे मैं 20 ग्राम की मात्रा में ले लूंगा। और ये जो मैं पहले अभी पाउडर बनाना आपको सिखाऊंगा उसको दोस्तों आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। तीसरे नंबर पे यहाँ पे मैंने लिया है Ajwain. Ajwain दोस्तों कैरम सीड्स कहते हैं इसको अंग्रेजी में, और आप सभी को पता है हमारे इंडियन कल्चर में सभी के घर में दादी नानी Ajwain का इस्तेमाल पुराने ज़माने से करते आ रहे हैं हमारे पेट की गड़बड़ी, डाइजेस्टिव सिस्टम की गड़बड़ी और मेटाबॉलिज्म की गड़बड़ी को ठीक करने के लिए। Ajwain दोस्तों बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है ऐसे लोगों के लिए जिनको जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द, कमर पीठ में दर्द है, या फिर नी पेन, Joint pain की प्रॉब्लम, या हड्डियों से कट-कट की आवाज़ जिसको अंग्रेजी में क्रैकलिंग साउंड्स ऑफ जॉइंट्स कहते हैं, उन व्यक्तियों के लिए बहुत फायदेमंद होता है दोस्तों Ajwain का सेवन करना। इसकी तासीर दोस्तों जीरा और Saunf के मुकाबले गर्म होती है, लेकिन जब आप तीनों चीजों को मेरे बताए अनुसार, हमारी आयुर्वेद की ग्रंथ अष्टांग हृदयम के बताए अनुसार प्रयोग करेंगे तो इसकी तासीर दोस्तों फिर आपको गर्म नहीं लगेगी, फिर ये बहुत जबरदस्त, बहुत बेहतरीन हो जाएगा आपके जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द को ठीक करने के लिए। दोस्तों इसके अलावा जो Ajwain होता है खाली जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द को ठीक नहीं करता है, बल्कि ये बहुत ही बेहतरीन होता है ऐसे पुरुषों के लिए जिनके अंदर शक्ति की कमी है, ताकत की कमी है, जिनको आलस्य बहुत ज्यादा आता है, थकान बहुत ज्यादा आती है, कमजोरी शरीर में बहुत ज्यादा रहती है, जो रात को देर देर तक जाग के शरीर का अपने सत्यानाश कर चुके हैं। और आपको समझ पा रहे होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूं। ऐसे लोगों के लिए अगर आप Ajwain का प्रयोग आधे ग्राम की मात्रा में अश्वगंधा के साथ में, अश्वगंधा एक ग्राम की मात्रा में लेते हैं और करते हैं हल्के गुनगुने तांबे के बर्तन के पानी के साथ, तो बहुत ही बेहतरीन होता है दोस्तों ये ताकत को बढ़ाने के लिए, खासकर पुरुषों की। अब देखिए ये तीनों चीजें मैंने 20-20 ग्राम की मात्रा में ली हैं। आप दो तरीकों से इनका दोस्तों प्रयोग कर सकते हैं। पहले तरीके में तो तीनों चीजों को हल्का तवे पे भून करके, बहुत कम मात्रा में भूनना है आपको, ड्राई रोस्ट करना है इसको, बहुत कम भून करके इसका पाउडर बना सकते हैं। या फिर दूसरा तरीका ये जो लाइव में अभी आपको वीडियो में बताऊंगा ना, वो भी दोस्तों आप कर सकते हैं। फिर पाउडर बनाएंगे वो तो बहुत आसान होता है, उसको कांच के डब्बे में, जार में स्टोर करके आप ना पानी में मिला करके डेली ले सकते हैं सुबह आधे छोटे चम्मच की मात्रा में। लेकिन अभी ये जो मैं तरीका बता रहा हूँ ये ज्यादा कारगर है। यहाँ पे मैंने एक पतीली ले ली है, उसके बीच में मैंने दोस्तों यहाँ पे लगभग जो छोटे वाला चम्मच होता है ना, एक से डेढ़ चम्मच, इसके बीच में मैं डाल दूंगा Saunf.
लाइव आप दोस्तों वीडियो में देख सकते हैं। और स्टार्टिंग में दोस्तों आपको कम मात्रा में ही औषधि का प्रयोग करना है, धीरे धीरे करके क्वांटिटी बढ़ानी है। तो यहाँ पे मैं एक ही व्यक्ति के लिए बना रहा हूँ, इसलिए आधे छोटे चम्मच से भी कम मात्रा में जीरे का सेवन मैंने किया है। यहाँ पे इस पानी के बीच में डाल दिया, लाइव आप वीडियो में देख सकते हैं। और यहाँ पे मैं Ajwain भी दोस्तों कितनी क्वांटिटी में लूंगा, आप लाइव वीडियो में देखेंगे, आपको उतनी ही क्वांटिटी में लेनी है। यहाँ पे Ajwain भी देखिए कितनी कम मैंने यहाँ पे लिया, छोटे वाले चम्मच के आधे चम्मच से भी कम मात्रा में यहाँ पे मैंने Ajwain लिया है। अब ये तीनों चीजों को दोस्तों आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। <clears throat> उसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, मिक्स करने के बाद में जैसे मैं आपको बताऊंगा उसी तरह से आपको उतनी ही देर तक इसको बॉईल करना है। अभी आप लाइव वीडियो में देखेंगे कि आपको कितनी देर तक बॉईल करना है। और बॉईल करने के बाद में आपको एक जड़ी बूटी के साथ में इसके बीच में डाल करके सेवन करना है, जो कि अभी मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। लेकिन आप फिलहाल लाइव देखिए कि मैं यहाँ पे ड्रिंक कैसे बना रहा हूँ। आप देख सकते हैं दोस्तों लगभग लगभग यहाँ पे मैंने एक तो पहली रात को आप पानी में भिगो करके भी तीनों औषधियां रख सकते हैं, उसके बाद में इसको बॉईल करें इंडक्शन के ऊपर, या डायरेक्ट भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी। मैंने तो रात को रख लिया था पानी के बीच में तीनों जड़ी बूटियों को भिगो करके, और सुबह मैं इसको बॉईल कर रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं बॉईल करने के बाद में दोस्तों जैसी एक बॉईल आ जाएगा ना, इसमें आपको गैस को बंद कर देना है। या फिर दोस्तों दूसरा तरीका ये है कि आप इसको मान लीजिए अगर आपने 100 मिलीलीटर की मात्रा में पानी लिया है, जब वो आपका 75 मिलीलीटर के मिलीलीटर की मात्रा में बचेगा तब तक आपको उसको उबालते रहना है धीमी आंच पे, मीडियम या लो फ्लेम पे, ये चीज़ का ध्यान रखें, हाई फ्लेम नहीं ऑन करनी है। और दोस्तों ठंडा करके इसके बीच में नींबू, थोड़ा सा नींबू का कटा हुआ रस, या फिर दोस्तों अगर आप चाहें तो अमल की रसायन भी डाल सकते हैं, जो जिनकी आंखों की रोशनी और बालों के झड़ने की प्रॉब्लम है या सफ़ेद होने की प्रॉब्लम है उनके लिए। और साथ में आधे छोटे चम्मच की मात्रा में शहद भी मिला सकते हैं इसके बीच में, जिनको दोस्तों डायबिटीज़ की समस्या नहीं है। और इसके अलावा अगर आप इसका हफ्ते में 3 बार प्रयोग करते हैं तो आपको 1.5 महीने के बाद में इस प्रयोग को बंद कर देना है। भयंकर से भयंकर।